स्वागत है एक बार फिर से आप सभी तमाम साथियों का आपके अपने YouTube channel MSA study talks पर। तो झारखंड सचिवालय परीक्षा 2023 की तैयारी करने वाले सभी स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप सभी अभी तक जो भी जितने भी कैंडिडेट्स तैयारी कर रहे हैं और बहुत सारे कैंडिडेट्स का तैयारी भी हो चुका है, बहुत सारे कैंडिडेट्स अभी टेस्ट थ्री वगैरह तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे पेपर वन में टॉपिक वाइज आपको क्या क्या तैयारी करना है, क्योंकि आप लोगों का पूरा सिलेबस बहुत सारे स्टूडेंट को पता है। बाकी अगर आपको paper one, paper two, paper three तीनों का सिलेबस कंप्लीट चाहिए तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ बात करेंगे पेपर वन में आपको क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। उससे पहले कुछ ज़रूरी जानकारी आप लोगों को बता दें, आपको पेपर वन से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी मिलेगा। चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, अपने अपने साथी को ये वीडियो शेयर जरूर कर दीजिएगा, जितने भी कैंडिडेट्स JSSC CGL की तैयारी कर रहे हैं स्पेशली। तो JSSC CGL का जो एग्जाम होगा उसमें तीन पेपर का आपका एग्जाम होगा, paper one, paper two, paper three. तीनों को थोड़ा सा समझना बहुत ज़रूरी है। पहला जो पेपर है ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग पेपर होगा, यानी इसमें सिर्फ आपको पास करना होगा। और जो मेरिट बनेगा आपका, यानी जो मेधा सूची बनेगा वो पेपर टू और पेपर थ्री मिलाकर, यानी अगर बात की जाए पेपर को लेकर तो सबसे इम्पोर्टेंट है ये दोनों पेपर, पेपर टू और पेपर थ्री, जिसमें पेपर टू में आपको एक रीजनल लैंग्वेज चूज करना पड़ेगा और पेपर थ्री में आपका जो है सामान्य ज्ञान से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं, तो इसका अलग से हम वीडियो बना देंगे अगर आप लोगों का डिमांड रहेगा तो, अगर आप लोगों का कमेंट देखने को मिले तो। बाकी इस वीडियो में हम आप लोगों को कंप्लीट पेपर वन में क्या-क्या पढ़ना है और पेपर वन में क्या-क्या ज़रूरी है वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए हम बात करेंगे सिर्फ पेपर वन के लिए। तो चलिए अब बात करेंगे पेपर वन का कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में देने वाला है, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप लोगों को सब कुछ बता दिए पेपर वन टू थ्री का। और यहाँ पे देखिए हिंदी और इंग्लिश टोटल 120 मार्क का 120 क्वेश्चन होने वाला है आपका एग्जाम। और इसमें क्या रूल्स है, इसमें रूल्स है 30% आपको लाना है, यानी आपका पेपर वन को लेकर ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, बस ये आपका क्वालिफाइंग पेपर है। लेकिन ये भी ज़रूरी है कि इसमें 30% लाना अनिवार्य है। अगर आप 30% लाते हैं तो ही आपका पेपर टू और पेपर थ्री का चेकिंग होगा और आपका मेरिट लिस्ट बनेगा। तो 30% लाने के लिए आपको ज़रूरी है कौन-कौन सा टॉपिक आपको रिवीजन करना है, कौन-कौन सा टॉपिक आपको स्टडी करना है। तो चलिए एक एक करके हम बताते हैं। सबसे पहले हिंदी, तो हिंदी में आपको टोटल 60 क्वेश्चन रहेगा, जिसमें हिंदी अनुच्छेद में आपको 30 मार्क्स, यानी लगभग आपका छः, पाँच से छः यहाँ पे आपका जो है अनुच्छेद रहने वाला है, उन्हीं में से आपको आंसर देना होगा। इसमें हो सकता है कि आपको अनुच्छेद में ही ग्रामर वगैरह भी पूछ ले, लेकिन वो अनुच्छेद के अंतर्गत ही होगा। दूसरा आपको ध्यान देना जरूरी है वो है हिंदी व्याकरण, जिसमें 30 क्वेश्चन होगा और 30 मार्क के लिए।
तो ये आप तैयारी कर सकते हैं इस तरह से, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा हो स्क्रीन पर। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर आप अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा। तो हिंदी व्याकरण पर आपको क्या क्या ध्यान रखना है, हिंदी और उससे उत्पन्न भाषाएँ, बोली, लिपि और संवैधानिक स्थिति, यानी भाषा को लेकर संविधान में क्या कुछ है, नियम कितना मान्यता प्राप्त है, ये सारा। उसके बाद भाषा का विकास क्रम और साहित्य से रिलेटेड भी क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो प्रमुख लेखक एवं रचनाएं आपको तैयारी करके रखना है। इसके अलावा आपको ग्रामर में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो ध्यान रखना जरूरी है। और यहाँ पे आपके सामने एक कुछ इंपॉर्टेंट हम टॉपिक्स यहाँ पे दिए हैं और जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखते हुए, ठीक है, ये हमारे द्वारा बनाया गया है। और अगर आपको लगे कि इसमें कुछ और ऐड करना है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। बाकी हमारी तरफ से पूरी कोशिश की गई है कि जितने भी टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आने की संभावना रहेगी वो आपको इस वीडियो के जरिए हम आपको यहाँ पे दे रहे हैं। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट कुछ, आ, इतनी, जितने सारे टॉपिक्स दिया हुआ है, सबसे इंपॉर्टेंट आपका मान के चलिए संधि, उसके बाद है समास, ठीक है, उसके बाद आपका आता है काल, उसके बाद आपका क्रिया, वचन, लिंग, प्रत्यय उपसर्ग, कारक, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, ठीक है। उसके बाद समानार्थी शब्द, विलोम शब्द, अनेक शब्दों के बदले एक शब्द, श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द, और शब्दों में आपका तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज का भी चार ऑप्शन में से कोई भी एक क्वेश्चन दे सकता है। इसके अलावा शुद्ध अशुद्ध वाक्य, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, ठीक है, लोकोक्ति और रिक्ति पूर्ति। रिक्ति पूर्ति में आपका जितने भी यहाँ पे बताया गया है ना, ये सारा में से ही आपका रिक्ति पूर्ति, रिक्ति स्थान में आएगा। और यहाँ पे देखिए पर्यायवाची शब्द, तो इतने सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको जो है तैयारी करके रखना है। और जहाँ तक, अ, मुझे जानकारी है, शायद आप लोग लोगों में से बहुत सारे ये सभी चीज़ बेसिक है, क्योंकि आप लोगों ने क्लास, अ, फाइव सिक्स सेवन जब से आप, अ, ग्रामर पढ़े होंगे तो ये सारा चीज़ आप लोगों को पढ़े होंगे। बस एक बार इसको क्या करना है, एक बार स्टडी करके उसमें, अ, उसमें आपको एक बार रिवीजन करके तैयारी को पूरा कर लेना है। तो ये रहेगा मेरी तरफ से आप लोगों के लिए, ये बनाया गया है ताकि आप लोगों का तैयारी आसानी हो। इसमें एक चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना जरूरी है, करेक्ट आंसर के लिए आपको तीन मार्क्स मिलेंगे, रॉन्ग आंसर के लिए माइनस वन, और अगर आप अटेम्प्ट नहीं करते हैं तो फिर आपको कोई मार्क्स ना कटेगा, ना ही आपको कोई मार्क्स दिया जाएगा। चलिए अब आपको दिखाते हैं इंग्लिश से। तो इंग्लिश पैसेज में आपको क्या क्या पढ़ना है, तो इंग्लिश पैसेज आपका थर्टी क्वेश्चन थर्टी मार्क्स का, जिसमें सिक्स पैसेज आपका और क्लोज टेस्ट। अब क्लोज टेस्ट क्या है, जैसे कि आप लोगों को बता दिए कि जैसे, अ, पैसेज तो रहेगा ही, साथ में पैसेज में आपको, अ, जितने भी, अ, ग्रामेटिकल, अ, आपका है उसमें आ सकता है। जैसे मान के चलिए एरर दे सकता है, अ, साइनोनिम्स, अ, एंटोनाइम्स, ये सब दे सकता है। तो ये आपको अनुच्छेद के अंतर्गत ही मिल सकता है थर्टी क्वेश्चन में से। दूसरा आपको इंग्लिश ग्रामर, जिसमें थर्टी क्वेश्चन थर्टी मार्क्स रहेगा, इसमें अलग से आपको क्या क्या पढ़ना है, तो मेरे तरफ से जो आप लोगों के लिए सजेशन किया जाएगा वो है, पहला है वॉइस। वॉइस में आपको एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस को यहाँ पे अच्छे से स्टडी कर लेना है, कैसे एक्टिव से पैसिव वॉइस बनाया जाता है। और ऐसे में भी आप बहुत सारे एग्जाम, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देखे होंगे तो वॉइस मतलब बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, टॉपिक्स है, वो है वॉइस का। उसके बाद नैरेशन भी देखने को मिलता है, तो नैरेशन चाहे डायरेक्ट डायरेक्ट स्पीच और इनडायरेक्ट स्पीच वाला टॉपिक भी आपको करके तैयारी करके जाना है। यहाँ पे देखिए प्रीपोजिशन, जो कि यहाँ पे प्रीपोजिशन के साथ एक और आप लोग टॉपिक आर्टिकल्स भी आ, मेरी तरफ से सजेशन रहेगा, आप लोग तैयारी कर लीजिएगा। तो प्रीपोजिशन आर्टिकल आपको फिल इन द ब्लैंक्स में आने वाला है, जो कि यहाँ पे आपको लास्ट में हम लिख दिए हैं, तो ये आपको तैयारी करना है। चलिए इसके बाद दिखाते हैं आपको एरर डिटेक्शन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सेंटेंस रीअरेंजमेंट, जो कि आपको सेंटेंस दिया रहेगा उसको अरेंज करना होगा, इस तरह से भी बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देखने को मिलता है और JSSC एग्जाम के लिए भी, सीजीएल के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, बहुत सारे एग्जाम आप लोगों का जैसे JSSC नगर पालिका में भी रेवेन्यू ऑफ इंस्पेक्टर वाला, तो उसमें बहुत सारे ये सब मैच जो है सिलेबस सेम भी है, तो इसका आप भी अगर दूसरा अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखिए यहाँ पे साइनोनाइम आपको क्या क्या और पढ़ना है, साइनोनाइम्स पढ़ना है, एंटोनाइम्स पढ़ लेना है, ठीक है, जिसको आप लोग साइन मतलब जो विलोम शब्द वगैरह एंटोनाइम्स, ठीक। उसके बाद इडियम्स और फ्राजेस भी पढ़ लेना है आप लोगों को। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है करेक्ट वर्ड, फ्राजल वर्ब्स, और यहाँ पे देखिए टेंस पार्ट्स ऑफ स्पीच को हम यहाँ पे डाल दिया है फिल इन द ब्लैंक्स में, और इसके साथ आपको एक अलग से ऐड कर लेना है आर्टिकल्स। तो ये आप लोगों के लिए जो है मेरी तरफ से सजेशन के तौर पर पेपर वन को क्लियर किया गया, ताकि आप लोग अगर तैयारी कर रहे हैं तो हमारे साथ साथ आप तैयारी कर सकते हैं इस तरह से, क्योंकि झारखंड में तमाम नौकरी और शिक्षा के रिलेटेड अपडेट आपको इस चैनल पर मिलता रहता है। तो आप लोगों की तैयारी के लिए भी अब थोड़ा बहुत वीडियो आना स्टार्ट हो गया है, तो अब आता रहेगा। बस चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और अपने अपने साथी को शेयर करना ना भूलें। इसी तरह से आप लोगों को तमाम वीडियो लेकर आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट एक और वीडियो के साथ, और मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिला होगा। अगर आपको हेल्प मिला होगा कमेंट सेक्शन में जरूर जरूर लिखिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।